अध्याय छे प्रभु येशु मसीह की बातों को और उस उपदेश को नहीं मानता जो भक्ती की अनुसार है तो वो अभिमानी हो गया और कुछ नहीं जानता वरन उसे विवाद और शब्दों पर तर्क करने का रोग है जिन से डाहा और छगड़े और निन्दा की बाते और बुरे-बुरे संदे हैं और उन मनुश्यों में वेर्थ रगड़े छगड़े उत्वन होते हैं जिनकी बुद्धी बिगड़ गई है और वे सत्य से विहीन हो गए है जो समझते हैं कि भक्ती कमाई का दुआर है पर संतो और यदि हमारे पास खाने और पहनने को हो तो इनी पर संतोष करना चाहिए पर जो धनी होना चाहते हैं वे ऐसी परीक्षा और फंदे और बहुत थेरे व्यर्थ और हानी कारक लालसाओं में फसते हैं जो मनुष्यों को विगाड़ देती हैं और विनाश के समुद्र में डुबा देती हैं क्योंकि रुपए का लोब सब प्रकार की बुराईयों की जड़ है जिसे प्राप्त करने का प्रयत्म करते हुए कितनों ने विश्वास से भटक कर अपने आपको नाना प्रकार के दुख धीरज और नम्रता का पीछा कर विश्वास की अच्छी कुष्टी लड़ और उस सनंत जीवन को धर ले जिसके लिए तू बुलाया गया और बहुत गवाहूं के सामने अच्छा अंगीकार किया था मैं तुझे परमेश्वर को जो सब को जीवित रखता है और मसी यिश्व को गवाह करके जिसने पुन्तियुस पिलातुस के सामने अच्छा अंगीकार किया या क्या देता हूं कि तू हमारे प्रभू यिश्व मसी के प्रकट होने तक हिसाक्या को निश्कलंक और जिसे वो ठीक समयों में दिखाए करा जो परमधन्य और अध्वेत अधिपती और राजाओं का राजा और प्रभू का प्रभू है और अमर्ता के वलुसी की है वो अगम्य जियोधी में रहता है ना उसे किसी मनुष्य ने देखा और ना कभी देख सकता है उसकी प्रतिष् और राज्य युगान युग रहेगा आमीन इस संसार के धनवानों को आग्या दे कि वे अभी मानी ना हो और चंचल धन पर आशाना रखे परन्तु परमेश्वर पर जो हमारे सुक के लिए सब कुछ बहुतायत से देता है वे भलाई करे और भले कामों में धनी बने और भायता देने में तत पर हों वे आगे के लिए एक अच्छी नेव डाल रखे कि सत्य जीवन को वश्म कर ले एती मूधियूस इस धाती की रखवाली कर और जिस ग्यान को ग्यान कहना ही पूल है उसके अशुत पखवात और विरोध की बातों से परे रहे कितने इस ग्यान का अंगिकार करके विश्वास से भटक गए हैं तुम पर अनुग्रह होता रहे